Good morning students, I am Dinesh, Rashtriya School Khandora campus से। Today I am going to read chapter 6 parts of was and were. आज हम क्या रीड करेंगे कि use of was were, was were का हम यूज कब करते हैं। In previous video I told you about use of is am are, these are present. इनकी प्रेजेंट में हम क्या यूज़ करेंगे, he is am are, clear. और पास्ट में, भूतकाल में हम क्या यूज़ करेंगे, was and were. Was and were क्या है, these are helping verb. Okay, past में हम किसका यूज़ करते हैं, वॉज एंड वर का। मीनिंग क्या होता है वॉज वर का, वॉज मीन्स था, वर मीन्स थे। वॉज का यूज़ कहाँ करते हैं, तब सब्जेक्ट सिंगुलर सेंस हो, यानी सब्जेक्ट हमारा सिंगल में आता है, सिंगुलर नाउन में आता है, तब हम क्या यूज़ करते हैं, वॉज। और तब हमारा जो सब्जेक्ट है प्लूरल में आता है, तब हम क्या यूज़ करते हैं, वर। क्लियर? ओके, ये देखो, we use were with a singular and pronoun. Pronoun जैसे कि आई है, ही है, सी है, सिंगल है, इट है, और this and that, these are pronoun. और वर का यूज़ कब करें, plural noun and pronoun. Plural noun you, we, they, these, those, these are pronoun. For example, the grass, अब ग्रास क्या है, नॉट ग्रीन, घास क्या नहीं है, नहीं थी। कैसे क्या यूज़ करेंगे हम, वॉज। क्या यूज़ करेंगे, वॉज। द चिल्ड्रन, अब चिल्ड्रन क्या है, बच्चे, नॉट स्लीपिंग, नहीं सो रहे। हम इसको इतना ये हम ये नहीं देखेंगे इसका ऑब्जेक्ट, मेन फोकस डालेंगे हम सब्जेक्ट पे। यदि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है हम यूज़ करेंगे वॉज, यदि हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है हम क्या यूज़ करेंगे, वर। चिल्ड्रंस यानी कि बच्चे, तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, were. Clear. Mangoes sweets, one mango नहीं है पे, मोर देन मैंगो है, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मैंगोज में क्या करेंगे, the mangoes were sweets. Okay, the knife, अब के है यहाँ पे, के साइलेंट, एन से पहले तब के आता है वो साइलेंट होता है, उसकी प्रोनाउंसिएट नहीं करते हम, हम इसको नाइफ नहीं बोलेंगे, क्या स्पीक करेंगे, नाइफ। अब knife one not sharp, one आता है यानी सिंगुलर नाउन आता है, तब हम क्या यूज़ करते हैं, was. Clear. We angry with them, हम उनसे गुस्सा हैं, तो वी मीन्स हम, अब हम क्या यूज़ करेंगे, अब बताओ वॉज या वर। वी मीन्स हम, दिस प्लूरल, प्लूरल में हम यूज़ करेंगे Were. Clear? अब his father not a doctor, उसके पापा डॉक्टर नहीं है। His father, अगर यहाँ पे फादर्स आता तो हम प्लूरल लगाते, और यहाँ पे क्या है his father, हम यूज़ करेंगे was. They, they means way, they good childrens, वे अच्छे बच्चे थे, तो हम ये क्या यूज़ करेंगे? Were. That a big house, ये बहुत बड़ा, दैट मीन कि ए बिग हाउस, हम यूज़ करेंगे was. Atul and Rashmi, two name, Atul and Rashmi more than one name किसमें आता है? प्लूरल में, तो हम क्या यूज़ करेंगे? वॉज या वर? हम यूज़ करेंगे वर। तेनाली वॉइस, तेनाली कैसी वॉइस, तेनाली अब वन नेम है, वन नेम किसमें काउंट होता है? सिंगुलर नाउन में, हम यहाँ यूज़ करेंगे was. Okay, in this page was का मीनिंग होता है था, वर का मीनिंग होता है थे। अब यूज़ कहाँ का करते हैं? जब सब्जेक्ट ही है, सी है, इट है, दिस है, that, singular noun होता है तब हम यूज़ करते हैं वॉज। जब they, you, we, those, that हो, प्लूरल सेंस होती तब करेंगे वी। अब देखो दे चिल्ड्रन, वे बच्चे, तो हमने क्या यूज़ किया यहाँ पे? Were. We going to market daily, we going to market daily, तो वी क्या यूज़ करा हमने? गए थे, जा रहे थे, यानी कि वर। सी डांसिंग, वह डांस कर रही थी। सी क्या है? सिंगुलर, सिंगुलर आती है तब हम वॉज का यूज़ करते हैं। अब हमारे माइंड में क्या रखेंगे हम, जब वन थिंग्स होती है वॉज का यूज़ करते हैं, मोर देन वन होती है, एक से ज़्यादा होती है तब हम क्या यूज़ करेंगे? वर। अब यू के साथ क्या यूज़ करेंगे? You were singing a song. Ram and Shyam were rich man, तो हमने वर क्यों यूज़ किया? राम एंड श्याम दो नेम, यानी कि प्लूरल, प्लूरल नाउन में क्या यूज़ करेंगे? Were. He was doctor, he है, ही क्या है? सिंगुलर, सिंगुलर के साथ हमने क्या यूज़ कर दिया? Was. I hope you understand it. So far clear now? If any doubt you ask me. Okay. Was and were का प्रयोग हम पास्ट में करते हैं। कब करते हैं? वॉज का प्रयोग हम कब करेंगे? जब सब्जेक्ट सिंगुलर सेंस हो। जब सब्जेक्ट प्लूरल सेंस हो तब हम क्या यूज़ करेंगे? Were. I hope you understand. Thank you for listening.